मतलब हमने अपने घरों के अंदर घुटनों घुटनों तक दीवार घरों के अंदर बनवाई हुई है दरवाजे के पास, उसके बाद भी पानी अंदर भरता है।
यहाँ पर घुटनों घुटनों से भी ऊपर पानी होता है, घरों में पानी घुसा हुआ होता है।
हर साल सुनते हैं कि प्लांट बन गए हैं, पानी नहीं भरेगा, लेकिन फिर वही हाल रहता है।
तो वो कह रहे हैं कि अभी पानी निकल जाने दो, उसके बाद देखेंगे। रोज़ की झाड़ू लगा लगा के सारा कूड़ा नाले में ही गिर जाते हैं वो।
यहाँ पे दस साल मेरी शादी को हो गए हैं, तब से तो मैं देख रही हूँ यही हालत है।
कोई सुध लेने तक नहीं आता, पूछने तक नहीं आता, यहाँ देखने की तो बहुत दूर की बात है।
नमस्कार, मैं हूं जितेंद्र गौतम और आप देख रहे हैं D N P India. Delhi N C R में मानसून का मौसम तो आया और लोगों को खुशी भी हुई, क्योंकि जिस तरह से भीषण गर्मी पड़ रही थी, मानसून के आने के बाद से पहली बरसात जब से हुई है, कम से कम लोगों को राहत की सांस मिली है, क्योंकि भीषण गर्मी से लोग परेशान थे। लेकिन पहली बरसात के बाद हालात कैसे हो गए हैं, गाजियाबाद में इस वक्त मैं मौजूद हूं और यहां पर आप देख सकते हैं कि पानी किस तरह से भरा है कि सामने जो दुकानें हैं इनके अंदर भी पानी जा रहा है और इस तरफ जो घर हैं यहाँ पर भी लोगों के घरों में पानी यहाँ पर जा रहा है। हमने जब यहाँ पर लोगों से बातचीत की तो उनका कहना था कि आप अगर आधे घंटे पहले आते तो हालात बद से बदतर थे, अब तो सिर्फ घरों में पानी भरा है, फिर भी हम अपना आप को सही महसूस कर रहे हैं। यहाँ के रहने वाले एक शख्स हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। जी, क्या नाम है आपका?
अनुज गुप्ता।
जी, इस तरह का जो पानी हम देख रहे हैं ये हमेशा भरता है या इस बार हुआ है?
भैया यहाँ तो लगभग आठ नौ साल से लगातार पानी भर रहा है और ये तो अब तो बहुत कम है इस टाइम। यहाँ पर घुटनों घुटनों से भी ऊपर पानी होता है, घरों में पानी घुसा हुआ होता है और कोई यहाँ पे कोई सुनवाई नहीं है। कूड़ा घर जगह जगह कूड़ा घर बने हुए हैं। यहाँ पे कूड़े इतने ज़बरदस्त तरीके से तैरते हैं कि प्रशासन ना नगर निगम, अभी आए थे नगर निगम के कर्मचारी, उनसे कहा थोड़ा नाला साफ़ कर लो, तो वो कह रहे हैं कि अभी पानी निकल जाने दो, उसके बाद देखेंगे। और कूड़ा निकाल के छोड़ जाते हैं और कोई सुन वो सब वापस नाले में ही।
वो वापिस नाले में।
रोज़ की झाड़ू लगा लगा के सारा कूड़ा नाले में ही घेर जाते हैं वो वो खुद घेरते हैं।
तो बिल्कुल देखिए, अगर नगर निगम की बात करें तो मानसून आने से पहले से ही लगभग एक महीने पहले से वो नालों की सफाई की व्यवस्था कर रहे थे और उनका कहना था कि इस बार जब मानसून आएगा तो पानी नहीं भरेगा, जल भराव किसी भी कीमत पर नहीं होगा, इस तरह का उनका कहना था। लेकिन हालात आपके सामने हैं, जिस तरह से हर बार नगर निगम की पोल खुलती है, कुछ ऐसा ही इस बार भी हुआ है। अच्छा, ये बताइए, यहाँ के जो पार्षद हैं कम से कम वो तो देखना आ जाते होंगे, चलो भैया मेरे लग।
कोई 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 नहीं आता यहाँ पे देखने, कोई सुध लेने तक नहीं आता, पूछने तक नहीं आता, यहाँ देखने की तो बहुत दूर की बात है। हो सकता है उनके घर में भी पानी भर रहा हो, पार्षद के घर में भी पानी भर रहा हो, हो सकता है, क्योंकि नंदग्राम का तो पूरे का ही बुरा हाल है इस टाइम।
बिल्कुल देखिए, नंदग्राम का हाल हम आपको दिखा रहे हैं। एक बार तस्वीरें मैं दिखा दूं, अगर सामने की तरफ देखेंगे तो वहाँ पर भी एक दुकान है, उसमें भी पानी गया हुआ है और उधर भी कुछ घर हैं, उन घरों में भी पानी गया हुआ है। और जिससे कहीं ना कहीं आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ के लोग बरसात जब आती है उसके बाद जो तमाम बीमारियाँ होती हैं उनसे किस तरह से ग्रसित हो जाते हैं, क्योंकि घरों में पानी जाता है, फर्नीचर ख़राब होता है, ये तमाम चीज़ें। एक महिला हो रहे हैं हमारे साथ, ये भी बात करना चाह रहे हैं, इनसे भी बातचीत कर लेते हैं। जी आप बताइए, जहाँ जो हम देख रहे हैं वो ये इस तरह के हालत कब से रहते हैं,
सर यहाँ पे दस साल मेरी शादी को हो गए हैं, तब से तो मैं देख रही हूँ यही हालत है। घरों के अंदर हमारे घुटनों घुटनों तक पानी होता है। हर साल इतना नुकसान होता है क्योंकि सब बेड में, अलमारियों में, सब में पानी भरा होता है। तो हर साल ही हमारी तो यही हालत होती है। हर साल सुनते हैं कि प्लांट बन गए हैं, पानी नहीं भरेगा, लेकिन फिर वही हाल रहता है।
क्या कहना चाहेंगे सरकार से, किस तरह की उम्मीद रखते हैं, क्या उनसे अपनी आवाज़ रखना चाहेंगे कि हम?
कहना चाहेंगे कि ये समस्या सुलझनी चाहिए कि पानी ना भरे यहाँ पे। मतलब हमने अपने घरों के अंदर घुटनों घुटनों तक दीवार घरों के अंदर बनवाई हुई है दरवाजे के पास, उसके बाद भी पानी अंदर भरता है।
तो बिल्कुल देखिए, कहीं ना कहीं बेहद ज़्यादा ये सोचने वाली बात है। लगभग दस साल से ये लोग यहाँ पर रह रहे हैं और इनका कहना है कि यहाँ जो पानी की समस्या है वो लगातार बदस्तूर जारी है और जिसके चलते इनका लाखों का फर्नीचर भी बर्बाद होने लगता है। एक बार उस तरफ की तस्वीरें मैं और आपको दिखा देता हूँ। उस तरफ के भी लोग हैं जो हमसे बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन जो कैमरे की रेंज है उसके हिसाब से हम उनके पास नहीं पहुंच पा रहे हैं। लेकिन जो तस्वीरें हैं वो वाकई ही डराने वाली हैं कि जिस तरह से यहाँ के ये हालात हैं उससे कहीं ना कहीं लोगों को यहाँ पर बेहद ज़्यादा परेशानियाँ होती हैं। गाज़ियाबाद से मैं Jitendra Gautam, D N P India.